तो पिछले पार्ट में हाओ चेन ने अपने लिक्विड स्पिरिचुअल पावर को यूज़ करना शुरू कर दिया था, जिसे देख अब हुआंगी की हालत भी काफ़ी खराब हो गई थी, क्योंकि वह भी जानता था कि यह चीज़ इसके लिए उतनी अच्छी नहीं है। तभी हाओ चेन अचानक से इसके ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है, लेकिन इस बार उसने एक साथ में अठारह बार अटैक कर दिया था, इसलिए यह देखते ही हुआंग भी अपने चारों तरफ़ कोई शील्ड बनाने की कोशिश करता है, लेकिन असल में इस बार वाला हाओ चेन का अटैक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था, जिसे देख अब यहाँ पर मौजूद बाकी लोग भी काफ़ी हैरान हो गए थे। और फिर इसमें से एक असेसिन सोचने लगता है कि क्या हाओ चेन ने हुआंग यू को हरा दिया? लेकिन तभी हम देखते हैं कि खुद हाओ चेन भी काफ़ी हैरान हो गया था, क्योंकि असल में हुआंग यी ने इसके हर एक अटैक से खुद को बचा लिया था। तभी हाओ चेन देखता है कि हुआंग यी इसके ऊपर अटैक करने के लिए फिर से रेडी होने लगा है। और इसमें भी सबसे हैरानी वाली बात यह होती है कि उसकी स्पिरिचुअल पावर बहुत ही धीरे धीरे कंज्यूम हो रही थी। इसीलिए हाओ चेन डिसाइड करता है कि उसे यह मैच जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी ही खत्म करना होगा, क्योंकि अब इसके पास में बहुत ही कम स्पिरिचुअल पावर बची हुई थी। अब इसके तुरंत बाद ही वो अपने होली स्पिरिट फर्नेस के पावर का यूज़ करना भी शुरू कर देता है और फिर हम देखते हैं कि इसके मदद से उसने हुआंग यी को बहुत ही आसानी से पकड़ लिया था, जिस बात से खुद हुआंग यी भी काफ़ी हैरान हो गया था। इसी के साथ अब यहाँ पर मौजूद सभी मास्टर भी काफ़ी हैरान होने लगे थे, क्योंकि हाओ चेन का होली स्पिरिट फर्नेस इवॉल्व हो गया था और इसके ट्रैक्शन के मदद से वो अपने दुश्मन को बहुत ही आसानी से कंट्रोल भी कर पा रहा था। अब इस बात से इन सभी को लगने लगा था कि हुआंग यी की अब हार होने वाली है और फिर हाओ चेन भी इसके ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हुआंग यी भी अपने किसी पावर को एक्टिवेट करना शुरू कर देता है और फिर हाओ चेन जैसे ही इसके ऊपर अटैक करने वाला था, तभी अचानक से उसके चेस्ट के अंदर से कोई चीज़ बाहर निकलती है और इसके मदद से हुआंग यी ने हाओ चेन के अटैक को बहुत ही आसानी से रोक दिया था और इसी के साथ उसने हाओ चेन के कैद से भी खुद को आज़ाद करा लिया था। अब इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर एक लिटिल एल्फ बाहर आ गया था, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहा था और असल में वो हुआंग यी का मैजिकल बीस्ट होता है। वहीं दूसरी ओर हाओ चेन इस बार भी हुआंग यी का कुछ नहीं कर पाया था और इस बार भी वो इसको हराने में फेल हो जाता है। इसके बाद लिटिल एल्फ हुआंग यी के कंधे पर आकर बैठ जाता है, लेकिन अब इसे देखते ही हाओ चेन काफ़ी हैरान हो गया था, क्योंकि असल में यह चीज़ एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस होती है, क्योंकि अगर spirit furnace heaven and earth का ट्रेजर है, तब इस कंडीशन में एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस को सबसे रेयर ट्रेजर माना जाता है, क्योंकि एलिमेंटल स्पिरिट फर्नेस में हेवन और अर्थ की पावर आ जाने के बाद वो अपने ओनर को पहचान जाता है। इसी के साथ हमें ये पता चलता है कि उसके बाद से यह चीज़ एलिमेंटल स्पिरिट में चेंज हो जाती है, लेकिन इसमें भी सबसे अच्छी बात यह होती है कि ये मैजिक पावर को बढ़ाने के साथ साथ स्पिरिचुअल पावर के कंजम्पशन को भी कम कर देता है। अब इस बात की वजह से हाओ चेन को समझ में आ गया था कि यह लिटिल एल्फ भी काफ़ी पावरफुल है, क्योंकि असल में वो एक तरीके से एक साथ में दो फिफ्थ लेवल वाले मैजिशियन से सामना कर रहा था। वहीं लाओरेन भी इसे देख कहता है कि यह तो एक एलिमेंटल एल्फ है, जो कि इस पूरे लीग में बहुत ही कम है। इसके बाद हुआंग एलिमेंटल एल्फ को हाओचेन के ऊपर अटैक करने के लिए भेज देता है, ताकि इसका फ़ायदा उठाकर वो किसी बड़े मूव की तैयारी कर सके। अब यह लिटिल एल्फ अचानक से एक अर्थ जाइंट में बदल जाता है, जिसे देखते ही सभी लोग काफ़ी हैरान हो गए थे, क्योंकि असल में यह चीज़ लेवल फाइव की सबसे ताकतवर अर्थ मैजिक होती है। अब हम देखते हैं कि हुआंग अपने मैजिक का यूज़ करके इस अर्थ जाइंट को कंट्रोल कर रहा था और इसके मदद से वो हाओचेन के ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है। अब यह देख हाओचेन एक बैरियर को क्रिएट करके खुद को बचाना चाहता था, लेकिन इसके बाद भी अर्थ जाइंट इसके बैरियर को बहुत ही आसानी से तोड़ देता है। इसके बाद हाओचेन खुद को बचाने के लिए इसके ऊपर अटैक करने लगा था, लेकिन हम देखते हैं कि अर्थ जाइंट की डिफेंसिव पावर सच में बहुत कमाल की होती है, जिसके वजह से उसकी इंजरी अपने आप हील हो जा रही थी। अब इस बात से हाओचेन की परेशानी और ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि वो अपने अटैक से इसको जख्मी भी नहीं कर पा रहा था, जबकि उसकी स्पिरिचुअल पावर अब खत्म होने वाली होती है। इसके बाद वो डिसाइड करता है कि वो हुआंग यू को और किसी स्पेल को यूज़ करने में कामयाब नहीं होने देगा, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो इस गेम में वो ज़रूर हार जाएगा। तभी इसी बीच अर्थ जाइंट फिर से इसके ऊपर अटैक करने के लिए आने लगता है, लेकिन इस बार हाओचेन इसके अटैक से खुद को बचा लेता है और फिर सबसे पहले अपने शील्ड का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसके दौरान हम देखते हैं कि अब अर्थ जाइंट भी इंजर्ड होने लगा था और इसे देख हुआंग यी को इसके बारे में चिंता होने लगी थी। लेकिन अब हम देखते हैं कि हाओचेन इसके ऊपर लगातार अटैक करना शुरू कर देता है, इसलिए अर्थ जाइंट अब इसके अटैक को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोक पाता और फिर वो अपने लिटिल एल्फ के रूप में आ जाता है, जिसके बाद वो उदास होकर हुआंग यी के पास में चला गया था। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि हुआंग यी के पास में कोई बहुत ही ताकतवर पावर होती है और इसके बाद वो अपने हेवनली के रॉबरी स्किल को एक्टिवेट कर लेता है, जिसके बाद अब हाओचेन के सिर के ऊपर एक जाइंट फायरबॉल एक्टिवेट होने लगा था और अब इसे देखते ही यहाँ पर मौजूद सभी लोग काफ़ी हैरान हो गए थे, क्योंकि असल में यह चीज़ सिक्स लेवल वाली मैजिक होती है। वहीं अब हुआंग यी अपने इस पावर का यूज़ करके हाओचेन के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से हाओचेन भी काफ़ी परेशान हो गया था, क्योंकि इस अटैक को रोकने के लिए उसे कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि इस मैजिक को यूज़ करने के वजह से हुआंग यी की हालत भी काफ़ी खराब हो गई थी, लेकिन फिर भी उसे पूरा यकीन होता है कि वो इसके मदद से हाओचेन को हरा देगा, क्योंकि यह चीज़ उसका सबसे पावरफुल अटैक होता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि रेफरी भी इस बात से काफ़ी हैरान हो गया था और इसीलिए वो लाओरेन से कहता है कि अब हमें इस गेम को यहीं पर ओवर कर देना चाहिए, क्योंकि इनको लग रहा था कि हाओचेन इस कंडीशन में उसके अटैक को नहीं रोक पाएगा। लेकिन फिर भी लाओरेन हैरान होता है कि क्या हाओचेन हार मानने के लिए रेडी हो गया है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओचेन ने हाओ यू को यहाँ पर बुलाने का डिसाइड कर लिया था, जिसका सीधा मतलब था कि वो अभी भी हुआंग यी के सामने हार नहीं मानना चाहता। अब इस बात से यहाँ के सभी लोग काफी हैरान हो गए थे, क्योंकि अभी तक इनमें से किसी ने भी इसके मैजिकल बीस्ट को नहीं देखा था। अब इसके कुछ ही समय के बाद हाओ यू भी यहाँ पर आ जाता है, जिसे देख एक असेसिन पूरी तरह से हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि एक बॉल जैसा दिखने वाला चीज मैजिकल बीस्ट कैसे हो सकता है। वहीं हम देखते हैं कि अब हाओ यू को यहाँ की सिचुएशन पूरी तरह से समझ में आ गई थी, जिसके तुरंत बाद ही वो हाओ चेन की मदद करने के लिए रेडी भी हो जाता है और इसके बाद वो अपने फिफ्थ लेवल वाले स्पिरिट रिन्यूअल टेक्निक का यूज करना शुरू कर देता है। लेकिन अब हाओ यू को देखते ही ये सभी लोग काफी हैरान हो गए थे, क्योंकि आज तक इन्होंने ऐसा मैजिकल बीस्ट कभी भी नहीं देखा था। तभी इसी बीच हम यहाँ पर दो लड़कियों को आपस में बात करता हुआ देखते हैं, जिनमें से एक लड़की को यकीन होता है कि हाओ यू इस सिक्स लेवल वाले मैजिक को नहीं रोक पाएगा, जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाओ यू इसे रोकने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गया था और फिर वो यहाँ पर अपने लाइट ऑफ फायर पावर को यूज करना शुरू कर देता है, जिसे देख अब यहाँ के सभी मास्टर काफी हैरान हो गए थे, क्योंकि हाओ यू के पास में लाइट और फायर दोनों एट्रीब्यूट मौजूद होते हैं। लेकिन अभी भी इनमें से बहुत से लोगों को इस बात के ऊपर यकीन नहीं हो रहा था, क्योंकि इसी के साथ हाओ you fifth level वाले पावर का यूज भी कर रहा होता है। लेकिन तभी पता चलता है कि हाओ यू के पास में असल में तो तीन एट्रीब्यूट हैं और इसी के साथ अब उसने यहाँ पर अपने वाइंड पावर का भी यूज करना शुरू कर दिया था, जिसके वजह से यहाँ पर एक बहुत बड़ा टोर्नाडो जनरेट हो गया था। अब इस बात से खुद हुआंग यी की हालत भी काफी खराब हो गई थी, क्योंकि इस वक्त हाओ यू जिस पावर का यूज कर रहा था वो सिक्स लेवल वाले पावर के बराबर होता है। अब इसके तुरंत बाद हाओ चेन अपने पावर का यूज करके फायरबॉल के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो फायरबॉल दो टुकड़ों में टूट गया और इस तरह से हाओ चेन सिक्स लेवल वाले पावर को भी डिस्ट्रॉय करने में कामयाब हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस अटैक में हुआंग यी भी बुरी तरह से जख्मी हो गया था और फिर वो जैसे ही खड़ा होने की कोशिश करता है वहां पर हाओ चेन आ जाता है। अब इस तरह से हाओ चेन इस मैच में जीत गया था, लेकिन हम देखते हैं कि इस बात का उसे अपने ऊपर कोई भी घमंड नहीं होता और फिर वो बड़े प्यार के साथ में हुआंग यी के सामने अपना हाथ करता है, जिसके बाद इसके मदद से हुआंग यी भी खड़ा हो जाता है। तभी हम देखते हैं कि हाओ चेन के इस जीत से सभी लोग खुश हो गए थे, क्योंकि असल में आज का मैच सबसे शानदार हुआ था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओ यू भी इस बात से काफी खुश हो गया था और तभी उसकी नजर लिटिल एल्फ के ऊपर जाती है और फिर वो तुरंत ही उसके पास में आ जाता है, लेकिन उसे लगता है कि यह कोई खाने वाली चीज है, जिसके वजह से वो उसे तुरंत ही निगल जाता है। अब यह देख हुआंग यी काफी हैरान हो गया था और फिर वो अचानक से बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। अब इसी के साथ एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।